नमस्कार एंड hello friends, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टैबलेट DEXONA के बारे में। टैबलेट DEXONA ये ब्रांड नेम है और इसके अंदर सॉल्ट है dexamethasone point five M G. दोस्तों, DEXONA टैबलेट के काफ़ी Uses हैं, परंतु इसका गलत तरीके से इस्तेमाल करने पे काफ़ी Side-effects भी देखने मिलते हैं। खासकर जो नौजवान लोग हैं वो इसका काफ़ी कई बार गलत उपयोग करते हैं बिना डॉक्टर की सलाह से। इसलिए आज हम आपको इस वीडियो में सारी जानकारी इस टैबलेट के बारे में देंगे। दोस्तों, DEXONA टैबलेट एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, यानी आपको सिर्फ doctors के सलाह पर ही लेनी है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। दोस्तों, जैसे कि हमने आपको थंबनेल में बताया था कि आपको हम तीन इंपॉर्टेंट बातें बताएंगे जो DEXONA टैबलेट के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। ये जो तीन इंपॉर्टेंट बातें हैं उनमें पहली है कि दोस्तों, DEXONA टैबलेट एक life saving medicine है, यानी आपकी ये गंभीर बीमारियों से जान बचा सकती है, परंतु ये तभी होगा जब आप doctors की सलाह पर लेंगे। इसके उल्टे अगर आप गलत तरीके से DEXONA टैबलेट लेंगे तो लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, इतने खतरनाक Side-effects होते हैं कि आपकी जान को भी खतरा हो सकता है। पहली ज़रूरी बात यह है। सेकंड जो इम्पोर्टेंट बात है DEXONA टैबलेट के बारे में वो है कि कई लोग, छोटे बच्चे, जवान लोग, 15-20 साल की उम्र के लोग जल्दी मोटा होने के लिए, जल्दी मोटा होने के चक्कर में इस टैबलेट का उपयोग करते हैं प्रैक्टिन टैबलेट के साथ। सिप्रोहेप्टाडिन टैबलेट आती है प्रैक्टिन। तो दोस्तों, यह बिल्कुल भी नहीं करना है। DEXONA टैबलेट एक स्टीरॉइड टैबलेट है, ये मोटे होने के लिए बिल्कुल भी नहीं बनी हुई है। इसका एक साइड इफेक्ट है मोटापा। DEXONA टैबलेट खाने से पानी शरीर में वाटर रिटेंशन होता है, पानी भरता है हमारे शरीर में, पानी रुकता है। इस वजह से आप थोड़े दिन के लिए मोटे हो सकते हो, परंतु उसके आपके शरीर पर, आपके स्वास्थ्य पर गंभीर परिणाम देखने मिलेंगे। इसलिए दूसरा ध्यान ये रखनी है कि मोटा होने के लिए, वेट गेन करने के लिए DEXONA टैबलेट बिल्कुल भी नहीं खानी है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात DEXONA टैबलेट के लिए ये है कि अगर आप गलती से गुमराह होकर खुद विदाउट doctors प्रिस्क्रिप्शन, डॉक्टर की सलाह के बिना अगर आपने कई दिनों तक ये ले ली, मानो महीने, दो महीने, तीन महीने के लिए, तो इस, इसको अचानक दोस्तों बंद नहीं करना है। बंद करने से आपकी जो प्रॉब्लम है वो गंभीर हो सकती है, आपको सीरियस Side-effects हो सकते हैं, आपकी जो हेल्थ है वो बिगड़ सकती है। इसलिए अगर आप दो तीन महीने से या कुछ ज़्यादा दिनों से बिना डॉक्टर की सलाह पर DEXONA टैबलेट ले रहे हैं तो डॉक्टर से जाके मिलिए, फिजिशियन से मिलिए और उसको बताइए कि आप ऐसा ऐसा टैबलेट ले रहे हैं, वो आपको मदद करेंगे इस टैबलेट को छुड़ाने के लिए। तो दोस्तों, ये तीन इंपॉर्टेंट बातें DEXONA टैबलेट के बारे में आपको ध्यान रखनी चाहिए। अब आपको हम DEXONA टैबलेट के Uses बताते हैं।
ये किन किन बीमारियों में काम आती है। दोस्तों, DEXONA टैबलेट ये सांस की बीमारियों काम आती है, जैसे कि ब्रोंकियल अस्थमा, सीओपीडी, जिसमें हमारे जो ब्रोंकियल एयरवेज हैं, सांस की नलियां हैं जिनमें सूजन आ जाती है, उनको कम करती है। सेकंड, ये आपके अर्थराइटिस यानी कि जो जोड़ों में दर्द होता है, जैसे कि गठिया, ऑस्टियोआर्थराइटिस, सभी तरह के जो जोड़ों के दर्द हैं उनके अंदर भी doctors इसको इस्तेमाल करते हैं। जो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिस बीमारी में इसका इस्तेमाल करते हैं वो है एलर्जीज़। किसी भी प्रकार का आपको एलर्जिक रिएक्शन हो, चाहे इंसेक्ट बाइट हो या खाने पीने की कोई एलर्जी हो, उसमें DEXONA का इस्तेमाल करते हैं। पेट संबंधी बीमारियां, बॉवेल डिसऑर्डर्स, अल्सरेटिव कोलाइटिस, आंतों में सूजन होना, बड़ी आंतों में सूजन होना, उसमें इस्तेमाल करते हैं। स्किन की बीमारियों में इस्तेमाल करते हैं, आई, आंखों की बीमारियों में इस्तेमाल करते हैं। एक इंपॉर्टेंट इस्तेमाल है इसका कैंसर की बीमारी में, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली। कैंसर की बीमारी को ठीक करने के लिए जो कीमोथेरेपी होती है, जिसमें आईवी इंजेक्शंस लगते हैं, काफ़ी हैवी डोसेस के इंजेक्शन लगते हैं, उस वजह से पेशेंट्स के अंदर कीमोथेरेपी के Side-effects देखने मिलते हैं, जैसे कि उल्टी होना, उबाक होना। उसके अंदर DEXONA टैबलेट जो कीमोथेरेपी के Side-effects हैं, कैंसर की जो थेरेपी है, कैंसर का जो इलाज है, उस दौरान जो Side-effects देखने मिलते हैं उसको कम करने के लिए DEXONA का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि इनडायरेक्टली ये कैंसर की चिकित्सा में भी मदद करती है। दोस्तों, ये रहे Uses DEXONA टैबलेट के। अब आपको हम बताएंगे इसके जो Side-effects हैं, जिसके बारे में हम आपको पहले ही बता रहे थे कि DEXONA टैबलेट को अगर आप ज़्यादा यूज़ करोगे, ज़्यादा हाई डोसेस में इस्तेमाल करोगे, बिना डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करोगे, तो आपको लाइफ थ्रेटनिंग काफ़ी सीरियस Side-effects देखने मिलेंगे। जैसे कि सबसे पहले हम ऊपर से शुरू करते हैं। साइकोसिस, आपका मानसिक संतुलन बिगड़ सकता है, आपके अंदर सीरियस मूड चेंजेस हो सकते हैं, आपको सुइसाइडल टेंडेंसी हो सकती है। एक तो पहला इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट ये है। अगर ज़्यादा दिन DEXONA टैबलेट खाने से आपकी आंखों में, आंखों का इंट्रा ऑर्बिटल, आंखों के अंदर का ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, जिससे अंदर गंभीर बीमारियां हो सकती है, आपको कैटरेक्ट भी हो सकता है, मोतिया, आंखों का मोतियाबिंद हो सकता है। चेहरे पर, चेहरे पर फेशियल हेयर्स यानी कि चेहरे पर बाल आ जाएंगे, एक्ने मुहासे बढ़ जाएंगे। थोड़ा नीचे आएंगे तो गले पर साइड इफेक्ट है इसका, फेस के ऊपर एक्सेसिव डिपोजिशन ऑफ फैट हो जाता है, changes of fat in body यानी कि आपके चेहरे पर फैट, चर्बी जमा हो जाएगी, आपके गले पर, नेक पर फैट, चर्बी जमा हो जाएगी, पेट पर, एब्डोमेन पर, वेस्ट पर, बैक में चेंजेस इन बॉडी फैट यानी कि चर्बी ज़्यादा जमा हो जाएगी, आप ओवरवेट हो जाएंगे, एक्सेसिव बॉडी फैट डिपोजिशन हो जाता है। थोड़ा नीचे आएंगे तो ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, हाई ब्लड शुगर हो जाता है, यानी कि आपको हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ जैसी बीमारियां हो सकती है अगर आप DEXONA टैबलेट का गलत इस्तेमाल करेंगे, हाई डोसेज में इस्तेमाल करेंगे, ज़्यादा दिन लेंगे।
स्त्रियों में मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स यानी कि आपकी जो माहवारी है वो अनियमित हो जाएगी, इर्रेगुलर हो जाएगी। पुरुषों में लॉस ऑफ सेक्स हो जाएगा, सेक्स के अंदर इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा, सेक्स करने की क्षमता कम हो जाएगी, इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है इसके अंदर, स्किन संबंधी बीमारियां हो जाती है। ज़्यादा DEXONA टैबलेट खाने से आपका स्किन थिन हो जाता है, थिनिंग ऑफ द स्किन, चमड़ी पतली हो जाती है, ईजी ब्रूजिंग हो जाती है, यानी कि जल्दी से चमड़ी छिल जाएगी, घाव बन जाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों DEXONA टैबलेट की काफ़ी सीरियस Side-effects हैं, इसलिए बिल्कुल भी आपको ये doctors के सलाह के बिना नहीं लेना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, DEXONA टैबलेट का जो डोसेज है और कैसे लेना है। DEXONA टैबलेट का जो डोज है वो doctors तय करेंगे आपके, आपकी बीमारी के सीरियसनेस के अनुसार, कितने दिन लेना है, कैसे लेना है, वो बताएंगे आपको। हाँ, DEXONA टैबलेट को लेने के लिए फुल ग्लास ऑफ वाटर यानी पूरा ग्लास ऑफ पानी लीजिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि खाने के DEXONA टैबलेट खाने के बाद में आपके पेट में जलन हो रही है, स्टमक अपसेट हो रहा है, तो कुछ खा के खा सक-, ले सकते हैं इसको, DEXONA टैबलेट को। अब Precautions, DEXONA टैबलेट खाने के समय क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आपके doctors आपको DEXONA टैबलेट प्रिस्क्राइब कर रहे हैं तो आप कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखिएगा। Doctors को आपको इन्फॉर्म करना है कि अगर आपको किसी भी तरह का ट्यूबरकुलोसिस इन्फेक्शन है, यानी किसी भी तरह का टीबी है, फेफड़ों की टीबी है या आंत की टीबी, अगर टीबी इन्फेक्शन आपको हो चुका है या है तो doctors को इन्फॉर्म कीजिएगा। अगर किसी तरह का वायरल इन्फेक्शन है आपको, जैसे कि हर्पेस जोस्टर, हर्पेस इन्फेक्शन है, तो doctors को इन्फॉर्म कीजिएगा। फंगल इन्फेक्शन है तो उनको बताना है। किसी भी तरह का वैक्सीन्स नहीं लेना, इम्यूनाइजेशन नहीं करना है, किसी भी तरह के टीके नहीं लगवाने हैं जब आप DEXONA टैबलेट खा रहे हैं, इस बात का ध्यान रखेंगे। अगर आपको पीसीओडी है, स्त्रियों को पॉलीसिस्टिक ओवरियन डिजीज़, या आपको थायराइड की बीमारियां हैं, या आपको लीवर, हार्ट संबंधी, किडनी संबंधी, या आपके बोन्स ब्रिटल हैं, पहले से आपकी हड्डियां कमज़ोर हैं, तो आपको इन सब बातों का आपके doctors को, आपके जो फिजिशियन है उनको ज़रूर ज़रूर बताना है कि आपको इन बीमारी है, तो उस हिसाब से वो आपके टैबलेट देंगे, उसका डोज कम करेंगे, ध्यान रखेंगे <coughs> इन बातों का ध्यान रखेंगे आप। दोस्तों DEXONA टैबलेट हैबिट फॉर्मिंग तो नहीं है, पर इसके Side-effects हैं, इसलिए हमेशा सोच समझ के इसको इस्तेमाल करना होता है। अब जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है DEXONA टैबलेट के बारे में, क्या हम इसको अल्कोहल के साथ ले सकते हैं? नहीं दोस्तों, अल्कोहल के साथ बिल्कुल भी मत लेना। ड्राइविंग करते समय भी ठीक नहीं, ड्राइविंग करते समय भी सावधान रहना है। ब्रेस्ट फीडिंग करते समय सेफ बताया गया है, तो आप ब्रेस्ट फीडिंग करते समय सेफ है। <coughs> प्रेगनेंसी अगर है आपको तो doctors को इन्फॉर्म कीजिए। अगर आपको किडनी और लीवर संबंधी बीमारी है तो भी doctors को इन्फॉर्म कीजिए, वो आपकी अवस्था परिस्थिति देखकर आपको बताएंगे कि ये टैबलेट आपको कैसे लेनी है, किस डोज में लेनी है।
दोस्तों, आज हमने आपको DEXONA टैबलेट यानी dexamethasone टैबलेट के बारे में विस्तृत जानकारी दी है सरल भाषा में। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसको आप लाइक एंड शेयर शेयर ज़रूर कीजिएगा और जितना भी आप शेयर कर सकते हैं आपके फ्रेंड्स में, फैमिलीज़ में ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि DEXONA टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा गलत तरीके से लोग कर रहे हैं, विदाउट doctors प्रिस्क्रिप्शन कर रहे हैं और काफ़ी Side-effects देखने मिलते हैं। इतने Side-effects देखने मिलते हैं कि वो टैबलेट छुटाना मुश्किल हो जाता है। इसलिए इन बातों का आप ध्यान रखिए। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैं मिलता हूं आपको एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, JAIHIND.